दिग्ना हर्का श्री गणिशा, श्री गणिशा, श्री गणिशा नाग लोग के वासियों समानण है आप सभी को कि किस चलावे के कारण आपकी जिहा इस प्रकार दो भाग में विबिक्थ हो कि या उस घटना को भी भूल चुके आप सभी स्वामी, कौन है ये दोस्ट आधाम असुर? ये सुर जीवित यहां कैसे प्रवेश कर गया? मेरे सिनापती ने इसे कैसे प्रवेश करने दिया? कौन है ये दोस्ट आसुर? और किस प्रइवजन से आया है यहां? नागों के शुक्षिन तक आपको स्परण दिलाएंगे कि किस प्रकार देवताओं ने आपके साथ दुष्टता की स्परण दिलाएंगे आपको छलावे का जो कारण बना आपके विबद जिवा का नागों की विबत जिवा की घटना का आरमतु रिशी कश्यप से हुआ जिने भ्रमदेव ने शृष्टी में जीवों की उत्पत्ती का भार सौपत रिशीवर ने प्रजापती दक्ष की तेरा पुत्रियों से विवा किया और समस देवता उनकी प्रथम पत्नी देवी अधिती की संतान बने उनकी द्वितिय पत्नी देवी दिती दानवों की माता बने और फिल जब उनकी अन्य पत्नियों से संतान उत्पत्ती का समय आया तब उन्होंने अपनी पत्नी देवी कद्रू और देवी विंतास एक सरल सा प्रश्न पूज आप दोनों को कैसी संतानों की प्राप्टिकी इच्छा है देवियों? स्वामी, मैं एक शहस्त शक्तिशाली पुत्रों की माता बनना चाहती हूँ स्वामी, मुझे तो मात्र दो तेजस्वी पुत्र ही संतान के रूप में चाहिए जो अपने अद्भूत और अपूर्व देज और प्रताप के लिए संसार में विशेश ख्याती अरजित करे देवी कद्रू, चतुर और कप्टी थी और वो अपने लिए सर्वशेश संतान चाहती थी अपने से भी उत्तम संतान चाहती थी और उनी से विपरीत, देवी विंता, शांत, सरल और भूली थी और वो कम में ही संतुश थी सरा इद्रे की थी आपकी माता, देवी कद्रू और देवी विनता, अत्यान तेई चतुर और कप्टी और शी कचब ने दोनों की इच्छा पूर्ण की और आपकी माता कद्रू के इच्छा अनुसार उन्हें सहस्त्र अंड प्राप्थ हुए और देवी विनता के अनुसार उन्हें दो अंड प्राप्थ हुए देवी कद्रू के शास्त्र अंड यता शीकरी संतान उत्पन करने लगी और इसी प्रकार जन्मोवा शक्त्री शाली नागों का वो एक एक नाग अत्यनत उग्र था और शक्तियों से परिपूर भी था प्रतीत होता है, मेरी परती देवी नाग लक्ष्मी पर भी इन वायवी तरगों का प्रभाव हो रहा है मुझे किसी प्रकार इसके प्रभाव को रोगना होगा किन्तु देवी विनता कहा शांत बैठने वाली थी उन्होंने समस्त नागों से अत्यन तही शक्ति शाली और वर्ट शाली संतानों की कामना की थी किन्तु दुर्बाग यवश दुर्बाग यवश नागों के जन्मों के उप्रांद भी उनके अंड में कोई भी गति उत्पन नहीं होई देवी विनता ने तेजस्वी पुत्रों की प्राप्ति की इच्छा व्यक और जिस प्रकार तेज उत्पन करने हैं तु चेश्ठा, चिंतन और धैरे पूर्वक प्रतीक्षा करने होती है उसी प्रकार तेजस्वी संतान के लिए भी धैरे धारन करना होता है झाल झाल जब प्रतीक्षा करते करते बहुत समय बीद गया तो मा का मन नहीं माना और वो चिंतित हो थी और फिर एक समय ऐसा भी आया जब उनके धैर्य का बांध तूट गया और इस पीडा से वो इतनी विचलित हो थी कि उनहीं के हाते एक अंड खंडित हो गया पुत्रे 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 और फिर उस खंडित अंड से एक अर्ध विक्सित अरुन उत्पन हुआ समय से पुर्व खंडित होने के कारण उससे उत्पन होने वाले देवी विंता के पुत्र अरुन के पंक अर्ध विक्सित ही रहे गए आपने अपने ही पुत्र के साथ ऐसा क्यों किया मा अब मुझे जीवन परियांत ये कश्ट भोगना होगा अर्ध विक्षित पंक लेकर समपूर्ण जीवन व्यातित करना होगा मुझे शमा कर दो पुत्र मैं गेहन जिन्ता में डूब गई थी मुझे और देवी कत्रु को एक साथ आशिरवात मिला था किन्तु उनके तो शहस्त्र अंड उनके पुत्रों को बहुत समय पूर्व ही जन्म दे चुके थे गिन्तु मेरे अंड अभी भी उसी आवस्ता में थे इसलिए धीरच खोकर मैं ये भूल कर बैठी मुझे लगा कि उस अंड के आवरं के कठोर हो जाने के कारण तुम तुम उससे बाहर निकलने में असमर्थ हो रहे हूँ आपको अपना सैयम खोने की अपनी इस भूल का दंड भूगतना होगा आपको माता कद्रू की दास पन कर रहना होगा वही माता कद्रू जिनके अंड से अपने अंड की तुलना कर आप अपना धीरच खो बैठी पुत्र, अपनी मा को ऐसा दंड मत दो, मुझे शमा कर दो, जो शाप मैं दे चुका हूँ, उसे तो मैं कभी परिवर्थित नहीं कर सकता किन्तु हाँ, यदि आप अब धीरज का परिचे देंगी, तो आपका दूसरा अंड एक ऐसे शक्तिशाली अस्तित्व को जन्द देगा, जो आपको दास्ता से मुक्त कराएगा देवी विंता से जो भूल हुई, वो एक सरण हिर्दे माता की भूल थी, किन्तु फिर भी उन्हें अपनी संतान से श्राप प्रस्थ होने का दुरभाग सैना पड़ा फिर क्या हुआ मा? तब अरोण अकाश में उचे उड़ते चले गए, और उन्होंने सूरदेव के सार्थी का कारे भार समहाला अपने स्वयं के पुत्रन ने जिसे दंडित किया हम आपसे कह रहे हैं तनिक विचार कीजिए वो स्त्री वो देवी देवी विनेता कितनी कटोर और कितनी कफ्ति हो सकती है जिसके इदे में कुतीलता निवास करती है, सद विचार उसे चो तक नहीं सकते और सदय, सदय देवी कद्रू को नीचा दिखाने का प्रयास करती, उनसे इचा करती ऐसी थी देवी विरता. यह कैसा प्रभाव है इस मायवी हसुर की माया का, मैं भी उससे प्रभावित होता जा रहा हूँ, उससे अपनी रक्षा कैसे करूं मैं? और एक दिवस ऐसी गटना होगी, कि दुर्तता से बरी देवी विनता नाग लोग की देवी, देवी कद्रू को अपने जाल में फसाने का प्रयास किया. किन्तु वो कहते हैं न, जो कप्ती होता है, वो अपने चाल की जाल में स्वयम फस जाता है, और दुर्भाग्यवस, दुर्भाग्यवस देवी विनता के साथ भी उस दिवस यही हुआ, वे स्वयम अपने चाल की जाल में उलज गई. उनके पुत्र अरुन का श्राप तो फलित होना ही था, इसलिए एक दिवस ऐसी घटना घटित हुई, जिसके कारण सदा के लिए देवी विनता को, देवी कद्रू की दासी बनने के लिए विवश होना पड़ा. और उस दिवस, समुद्र मन्थन से उत्पन, दिव्य अश्वर, उचेश्वरा उनके आश्रम के उपर से निकले, और उनकी घटी इतनी अधिक थी, इतनी अधिक थी, कि देवी कद्रू को ये प्रतीत हुआ, कि उनकी पूझ काली है. किन्तु देवी विनता, देवी विनता सदेव नाग माता देवी कद्रू का अपमान करने के लिए ततपर रहती थी, और जब उन्हें ग्यात हुआ, कि नाग माता को इस बात पर विश्वास है, कि दिव्य अश्वर की पूझ काली है, तो इसमें भी उन्होंने अपने कपट का परीचे ही दिया, और उन्होंने देवी कद्रू की सरल्ता का लाब उठाकर, उनसे इस अवस्ताक पर निश्चित कर, ताव लगा दिया। देवी कद्रू को स्वेम पर अत्याधिक विश्वास था, तो उन्होंने देवी विंता को चुनोती दे दी, और इसी को लेकर उनसे दाव भी लगा लिया। को मेरे साथ साथ मेरे समस्तर पूत्रों की दासी बनना होगा। अरे क्या हुआ, इतना ही विश्वास है अपने उपर। उचित है फिर, आप मुझे इतना बात ध्या कर रही है, तो मैं ये अवस्था स्विकार करती हूँ। वो दोनों ये भूल गए थे कि इतनी महत्वहीन बातों पर दाव लगाना संकट को आमंतरन देने के समान है। देवी विंता को अपनी द्रिष्टी पर पून विश्वास था। इसलिए वो देवी कद्रू के साथ किसी भी अवस्था को निश्चित कर दाव नहीं लगाना चाहती थी। किन्तु देवी कद्रू अपने एहंकार के कारण अपनी भूल स्वीकार नहीं करना चाती थी और जब देवी विनता सत्य कथन पर स्थित रही तो उन्हें उसका बहुत बड़ा मूले भी चुकाना पड़ा क्योंकि जब देवी कद्रू ने इस बात की चर्चा अपने पुत्रों से की नाग माता देवी कद्रू के संतानों ने जब इस कटना का श्रमड किया तो उन्हें क्यात हुआ कि किस प्रकार देवी विनता ने उनकी माता देवी कद्रू के साथ चल किया है और उन्हें एक ऐसे अनुचित अवस्ता पर धाव रखने के लिए विवश्च कर लिया जिसका परिणाम अनंत काल के लिए उनके अपमान का कारण बन सकता था तो वो दीवी विनिता के कपट का विचार कर चकिती रह गए किन्तु आप सभी के पुर्वज देवी कद्रू के योग पुत्र नाग मात्र भक्त थे उनके माता के साथ कोई कपट करें यह उन्हां साइनिय था वो यह कभी नहीं देख सकते थे कि उनकी माता देवी विनिता की दासी बनने पर विवश हो जाए इसलिए अपने माता के प्रतिन इस्टावान पुत्रों ने उनकी रक्षा करने का प्रण लिया और एक योजना निर्मान की तो उन कप्ती नागों ने सरलता की प्रतिमा देवी विनिता को चलने में अपनी माता को इस दाव में विजय बनाने में तनिक भी संकोच नहीं किया शीग रही सब नागों को अपनी माया के वशीबूत कर लेगा ये माया सुर्व ताकि दुर्गमा सुर्व हमारा परमित्र अपना अनुष्टान सरलता से संपन कर वो देवी आली शक्ती को पराजित कर सके तो दूसरे दिवस जब दिव्य उच्चे शर्वा उस मार्क से लोड रहे थी देवी कद्रू के पुत्रों ने अर्थात नागों ने स्वैम को उस दिव्य अश्रू उच्चे शर्वा की पूछ में लपेट लिया जिससे की जो भी उनकी पूछ को देखे वो काली ही प्रतीत हो अरे इन श्वेद दिव्य अश्व की पूछ एक ही दिवस के अंतराल में काली कैसे हो गई ये रहस मुझे क्या तवश्य है मेरे पुत्रों ने ही इसे संभव किया है किन्तु ये गुप्त रहस मैं तुम पर कभी उच्चागर नहीं होने दूँगी अपनी माता को प्रसन करने है तु नागों ने निसंकोच अपने माता के आदेश का पालन किया जिसके परिणाम स्वरू निर्दोश देवी विंता देवी कद्रू और उनकी संतानों की सेविका बनने के लिए विवश होगे और ऐसा अनेक वर्षो तक स्थिर रहा जब देवी विंता के दूसरे अंड के खंडत होने पर अती बल्वान गरुन देव का जन है जन पाते हैं स्वभाविक रूप से गरुन देव अपनी माता को ढूनने के लिए गए किन्तु उन्होंने जो देखा उसके कश से वो स्थब्द रह गए मुझसां सांपना पाता है नही नहीं कुचा सांपना परता है अलोन से पूर मेन पूजन पूरो शे शेख शिफदे आग़ों Khona बहुत भूँ कलगी है मुझसां पलड़ाए आजम्ममüm मुझसां पूग लगी है मा पुत्र फिर क्या हुआ मा एक पुत्र अपनी मा को ऐसी अवस्था में कैसे देख सकता है ये गरुण देव के लिए तो असेहनियरा होगा ना मा हाँ मा कोई भी पुत्र ये कैसे स्विकार कर सकता है हाँ पुत्र गरुण देव भी नागों के इस व्यवहार से अत्यंत क्रोधित इसलिए वो उसी शन अपनी मातों को नागों की दास्ता से मुक्त कराने है तु ततपर होकर नाग माता देवी कद्रू के समक्ष प्रस्तोत हो गए प्रणाम नाग माता मैं विंता पुत्र गरुण हूँ मेरी माता को आपकी दास्ता से मुक्त कराने के लिए आप क्या चाहती है ओ तो तुम अपनी माता को मुक्त कराने के लिए कुछ भी लाने के लिए तैयार हो तो चाओ स्वर्क से मेरे लिए अमरित लाके मेरे समक्ष रख दो और मैं तुम्हें बचन देती हूँ मैं तुम्हारी माता को मुक्त कर दूँगी फिर क्या हुआ मा आगे बताईए ना नाग माता का संतोष तो स्वाविक था क्योंकि अमरुद्ध मंतन के समय आप नागों के साथ गोर अन्याई जो हुआ था और इसी कारण उन्होंने अमरुद्ध प्रस्तुत करने के लिए कहा जहात है क्यों आप नागों की भलाई के लिए यह प्रभू मेरी सहायता कीजिए मुझे इस दुष्ट के प्रभाव से मुक्त रखिए क्या गरूर देव स्वर्ग से अमरुद्ध लाने गए वहाँ अपनी माता को मुक्त कराने का द्रिड निश्चर ले चुके थी तो वो वहाँ से सीधे स्वर्ग गए अमरुद्ध प्राफगन तो उने सभी देवताओं ने रोखने का प्रयास किये और सर्व प्रथम अगनी देव आगे बड़ी और अगनी अस्त्रों की वर्षा की उन पर फिर वरुन देव ने जलास्त्रों का प्रयोग किये सूर्यदेव ने उन्हें अपनी तीक्ष्र केंड़ों से भस्म करने की चेश्था की और इंद्रदेव ने अपने विद्युथ से आकरिमन्ड की कि तो कोई भी करुन देव को शती नहीं पोचा देवकर्ण मैं यहां आपसे युद्ध करने नहीं आया मैं तो अमरित प्राप करने आया हूं और स्वयम अपने लिए नहीं अपितु अपनी माता को दास्ता से मुक्त कराने के लिए इसलिए मेरे मार्ग में बाधा मत बनिये क्योंकि जो भी मा की सेवा में बाधा उत्पन करेगा उसे उसका भयंकर परिणाम का सामना करना होगा तो क्या इसके परिणाम सुरूप, महान योध्धा, गरुरदेव और शक्तिशाली देवताओं के मत यूद्ध भी हुआ पुत्र ये तो एक अतीत की बीती हुई कथा कि तो मुझे चिंता इस बात की है कि दुष्म, दुर्गमासुर और मायासुर के कारण अब एक विक्राल संकट उत्पन होने की अपनी चरम सीमा तक पहुट चुका है जब कोई संतान सची निष्ठा भाव से अपनी मा की सिवा के लिए तत्पर होता है तो वो अपने समक्ष आये कठिन से कठिन संकटों का भी सामना सरलता से कर लेता for more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos